नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। इनकी आयु तकरीबन 40 वर्ष की है। आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं। ये महिला की हथेली है और मैक्सिमम केसेस में 100 के 100 परसेंट केसेस में जो इंडिपेंडेंट महिलाएँ हैं उनका राइट हैंड ही देखा जाता है, क्योंकि लेफ्ट हैंड से उनके जीवन को लेके प्रेडिक्शंस नहीं आते हैं। तो अगर आपको सही मायने में प्रेडिक्शंस देना है महिलाओं को भी, तो आप उनका राइट हैंड ही प्रिफर करो, अगर आप, आपको उनको सही मायने में संतुष्ट करना है तो। क्योंकि जो भी इंडिपेंडेंट महिलाएँ वो होती हैं, जो भी स्वतंत्र महिलाएँ होती हैं, उनके जीवन के प्रेडिक्शंस भी राइट हैंड से आते हैं। तो अब ये बताइए क्या बताती हथेली? वर्तमान समय में ये विदेश में है, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती है, सफलता, ग्रोथ व प्रगति के बारे में जानना चाहती है, व्यापारी हैं स्पेशली, और आगे जीवन में क्या कुछ स्थिरता दिख रही है, क्या प्रगति, क्या धनलाभ, क्या ग्रोथ दिख रहा है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया। आप देखते हैं इस हाथ पर क्या है, वैसे चमत्कारी स्थिति क्या है, वैसे चिन्ह जो व्यक्ति को बहुत अमीर बनाते हैं। पहले नज़र में यह हाथ बहुत अच्छा प्रतीत होता है, बहुत शानदार प्रतीत होता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत आगे बढ़ते हैं, बहुत ग्रोथ करते हैं, अपने दम पर करते हैं। तो सबसे पहले प्लानिटरी कंडीशंस देखो, लगभग लगभग ग्रह, चाहे वो शुक्र हो, ये मंगल है, ये बृहस्पति है, सैटर्न है, सन, मरकरी, दोनों मंगल और चंद्रमा, मतलब आपके हाथ पर दो टाइप के मंगल रहते हैं। आपके हाथ पर शुक्र, बृहस्पति, शनि, सूर्य, बुध व मंगल, इन सब प्रकार के, या चंद्रमा, इन सब प्रकार के ग्रह होते हैं जो आपके जीवन की गाड़ी को बताते हैं। तो लगभग लगभग प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में हैं, जो एक प्रकार की राज्यों कारक स्थिति को बता रही थी, मतलब व्यक्ति का जीवन बहुत कंफर्टेबल रूप से बीतता है। ऐसे महिलाएँ जिस घर में जन्म लेती हैं उस घर में उन्नति होती ही है, जिस व्यक्ति के घर जाती हैं वो व्यक्ति भी बहुत उन्नति करते हैं, मतलब इनके पिता इनके भाग्य से राइज करते हैं और उसके बाद इनके पति इनके भाग्य से राइज करते हैं। अब आप देखिएगा और क्या-क्या इस हाथ पर चीज़ें हैं, तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। पहला तो देखो यहाँ पर चंद्र पर्वत से गई है भाग्य रेखा। भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक जा रही है, मतलब ये मान के चल लो कि भाग्य रेखा बहुत गजब, बहुत ज़्यादा शानदार है। फिर से समझने की कोशिश करिए, एक चमत्कारी रूप में निहित भाग्य रेखा जो जीवन रेखा के अंतिम समय तक गई है, जो कि व्यक्ति के जीवन में बिल्कुल ग्रोथ, बिल्कुल प्रगति, बिल्कुल धन लाभ को बता रही है। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो एक जबरदस्त और भाग्य रेखा, मतलब दो दो भाग्य रेखा हाथ पर मौजूद है। किसी व्यक्ति के हाथ पर एक ही भाग्य रेखा रहती है तो वो बहुत अमीर बन जाते हैं, आपके हाथ पर तो दो दो भाग्य रेखाएँ हैं। फिर आप देखोगे तो मिस्टीरियस क्रॉस जैसी आकृति का निर्माण है, जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं माना जाएगा। अगर हाथ पर मिस्टीरियस क्रॉस हो तो तकरीबन 34 वर्ष के बाद व्यक्ति जीवन में ज़्यादा ग्रोथ करते हैं। तो आप भी याद कर लो कि 34 इयर्स की एज के बाद आपने ज़्यादा प्रगति, ज़्यादा ग्रोथ, ज़्यादा धन लाभ को प्राप्त किया होगा। अब और चमत्कार से मैं रूबरू कराता हूं तो सूर्य पर्वत पर आप देखेंगे तो एक मत्स्य का चिन्ह जैसी आकृति का निर्माण है, मतलब ये 100 करोड़ से ऊपर का धन देता है आपको।
ये चिन्ह आपके जीवन में एक्सट्रीम प्रगति कराता है, एक्सट्रीम ग्रोथ कराता है, एक्सट्रीम धन लाभ कराता है। अगर आप आगे देखोगे तो ये एक वी नुमा आकृति का निर्माण है, जो कि स्पेशली भाग्य रेखा से जुड़ी हुई सूर्य रेखा दर्शाती है। आगे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर दो ब्रांचेस के साथ कुछ त्रिशूल नुमा आकृति का भी निर्माण है। अगर किसी भी प्रकार से त्रिशूल नुमा आकृति का निर्माण सूर्य पर्वत पर हो जाए तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समर्पित होते हैं। किसी भी प्रकार की कामयाबी को करने हेतु, किसी भी प्रकार के कार्यों में सफलता को प्राप्त करने हेतु तो बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी, बहुत ज़्यादा सफलता के योग ये चीज़ दर्शा रही है। यहाँ पर आप देखोगे तो एक पूरे पुण्य रेखा है जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं है। एक से अधिक ट्रायंगल्स है आपके हाथ पर जो कि बिल्कुल आपको मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख दे रहे हैं तकरीबन पैंतीस वर्ष की आयु के बाद। ऐसे व्यक्ति के जीवन में पैंतीस वर्ष के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख होता है। यहाँ पर आप देखोगे तो एक चमत्कारी गजब की नजर आ रही है बुद्ध रेखा जो कि बहुत शानदार है। एक से अधिक बुद्ध रेखा मतलब ऐसी महिलाएँ व्यापार कर सकती हैं, व्यापारिक दृष्टिकोण से आगे बढ़ सकती हैं, प्रगति, ग्रोथ व सफलता को प्राप्त कर सकती है, नो डाउट। यहाँ पर आप देखोगे तो एक धन त्रिभुज जैसी आकृति का निर्माण है। व्यक्ति के जीवन में ये धन त्रिभुज बहुत धन देता है। इस धन त्रिभुज के आधार पर व्यक्ति बहुत धन अर्जन करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रगति, सफलता व ग्रोथ को प्राप्त करते हैं। मतलब ये जो आकृति थी ना, ये अमीर बनाने वाली आकृति होती है। ये सकारात्मकताएं थी, ये पॉजिटिविटी थी। एक एक लाइंस के बारे में आगे हम डिस्क्राइब करेंगे बहुत खूबसूरती के साथ। अब नकारात्मकताएं भी आपके हाथ पर होती है, तो नकारात्मकताओं को भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। केवल सकारात्मकताओं पर खुश होना उचित नहीं है, क्योंकि अगर आपके जीवन में कोई तकलीफ दे सकता है, कोई परेशान कर सकता है, जो आपका शत्रु होता है, जो नकारात्मकताएं होती हैं, जो नेगेटिविटी होती है, सबसे पहले सर्वप्रथम आपको उसका उपाय करना होता है, क्योंकि पॉजिटिविटी तो आपको धन लाभ ही कराएगी। उसका अगर आप उपाय नहीं भी करेंगे या उसको आप माइंड नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लमेटिक चीज़ें हैं तो उसका आप रेमेडी जरूर कर लो, ताकि उस ज़्यादा इफेक्ट ना डाल पाए सकारात्मकता पर। एक छोटे से एग्जाम्पल से बताता हूं। अगर आप स्वस्थ हैं तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, कोई जरूरत नहीं डॉक्टर के पास जाने की। अगर थोड़ी भी बीमारी प्रतीत हो रही है डॉक्टर के पास जाया जाना होता है, कुछ मेडिसिन का उपयोग करना होता है जिससे आप बेहतर रिलैक्स्ड महसूस करो। तो उसी प्रकार की नकारात्मकताओं अगर आपके समझ में आ गई हैं जिससे आपको तकलीफ हो रहा, परेशानी हो रही है, तो उसके लिए भी आप बिल्कुल रेमेडी करें ताकि आप ज़्यादा आगे बढ़ पाएँ। क्योंकि बिल्कुल आपका पैसा कमाने वाला हाथ है, हाँ थोड़ा ऑब्स्टेकल क्रिएट कर सकता है, वो नकारात्मकताएं भी है, उसको भी थोड़ा लॉजिकली समझाने का हम प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले आपने पॉजिटिविटी देख ली। अब आप देखो तो पहली तो यहाँ पर आपको लाइफ लाइन दिखेगी। लाइफ लाइन आप ठीक से देखोगे ना तो यहाँ तक तो डार्क है, ये तकरीबन 48-49 ईयर्स तक, लेकिन इसके बाद आप देखोगे ना थोड़ा सा मिटा हुआ है, हल्का हल्का सा एकदम बहुत फेंट किया हुआ, बहुत धूमिलता के साथ फिर आगे गया है। मतलब संभवतः 48 से लेके 52 के बीच में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स को ये इंडिकेट कर सकता है, थोड़ी बहुत परेशानी ये आ सकती है तीन चार साल का। तो इसका आपको रेमेडी करना है, वेरिफिकेशन करना है इंपॉर्टेंटली। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो एक मत्स्य का चिन्ह, उसके बाद लाइफ लाइन में प्रॉब्लम्स नहीं है, उसके बाद लाइफ लाइन अच्छी है, मंगल रेखा भी बहुत शानदार। पहली नकारात्मकता, दूसरी जुपिटर गड़बड़ थी, इनिशियल डेज में स्ट्रेस रहता है, किसी पर भरोसा किया गया होता है वो साथ नहीं देता, दिक्कत कर देता है, परेशानी कर देता है। पारिवारिक रूप में भी किसी के लिए अगर आप कुछ करेंगे तो उसका आपको विशेषतम सम्मान नहीं मिलेगा, ये एक प्रकार की नकारात्मकताएं थी। हाँ, यहाँ पर एक रेखा गई है तो किसी के लिए कुछ करना मतलब आपको वो कभी भी रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, इसका ये रियलिटी होता है। इसलिए नेकी करो डरिया में डालो। अगर किसी के लिए आपने कुछ कर दिया, किसी व्यक्ति विशेष के लिए, तो आपको उसको दिमाग में नहीं रखना, आपने कर दिया, ईश्वर आपको उसका फल देगा। तो बस यही नकारात्मकता थी। इसके बाद तो बुध रेखा थोड़ी थोड़ी हल्की फुल्की टूटी थी, ये बहुत खास नहीं है, इसका तो नॉर्मल रेमेडी से ठीक हो जाएगा। इसका एक वेरिफिकेशन कर लीजिए, बात बाकी कोई दिक्कत परेशानी व तनाव वाली बात नहीं है। अब आइए जीवन रेखा क्या बता रही है, आपका व्यक्तित्व कैसा है, तो बहुत शानदार महत्वाकांक्षी व्यक्तित्व है। माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, दिमाग की बहुत तेज़ है आप, इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो गई, तकरीबन 18-19 वर्ष में ही आपने सोचना और इंडिपेंडेंटली कार्य करना स्टार्ट कर दिया होगा। ग्रोथ 24-25 के बाद आया, हाँ थोड़ी बहुत राहु रेखा थी 28-30 तक थोड़े संघर्ष थे, 30 के बाद फिर ग्रोथ था। अब हल्की फुल्की राहु रेखा जीवन में चलती रहती है, परेशानी व तनाव चलता रहता है, नॉर्मल है, बट आगे लाइफ लाइन अच्छी, अभी आपकी ज़िंदगी स्मूथ चल रही होगी विगत 10 वर्षों से। हाँ थोड़ी बहुत अप्स एंड डाउन तो देखो लाइफ का पार्ट है, वो तो आएगा, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है। बट इधर से भाग्य रेखा गई है तो बेनिफिट तो कराएगी जीवन रेखा से। अगर भाग्य रेखा जुड़ी हो तो आपके जीवन में बिल्कुल एक बड़ी सफलता, बड़ी ग्रोथ, बड़ी उन्नति की तरफ इशारा कराता है। तो संभवतः आने वाले समय में बड़ी ग्रोथ, बड़ी उन्नति व बड़ी प्रगति आपको देखने को मिल सकती है। फिर आप देखोगे तो यहाँ पर एक मत्स्य का चिन्ह डेफिनेटली बहुत बड़ा ग्रोथ कराएगा। यहाँ पर एक और मत्स्य का चिन्ह, सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा स्पष्ट, गजब, लग्जरियस लाइफ के सुख बहुत शानदार, शुक्र बढ़िया कंफर्टेबल लाइफ, थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है। मनी मैनेजमेंट की लाइन अच्छी है, पैसा आता है, थोड़े बहुत टेंशन के लाइन तो यहाँ भी नजर आ रहे हैं मुझे। वैसे शुक्र मंगल बढ़िया है तो जीवन बहुत शानदार बीतता है, बहुत गजब का बीतता है। अगर आप आगे देखेंगे तो एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, युवा आकृति, जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी है, बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार, समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी है, समझदार प्रवृत्ति के हैं। हाँ थोड़े घबराहट के योग होते हैं, वो समान स्तरीय है। हाँ थोड़े बहुत इंट्रोवर्ट है, सबसे गुल्ला मिलना पसंद नहीं है, मिलनसार स्वभाव की हैं, लेकिन सेलेक्टेड फ्रेंड ही होते हैं आपके। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के अच्छे व्यक्ति हैं, यहाँ पर टेंड करी अच्छी धार्मिक आशा, सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर खुशफलन तक है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल, माइंड लाइन हृदय रेखा काफी शानदार, विष्णु योग का फॉर्मेशन, रूटीन को फॉलो करने वाली, बृहस्पति अच्छा है, वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करती, हस्बैंड काफी केयरिंग, काफी समर्पित, काफी अच्छे होते हैं। थोड़े गुस्सैल प्रवृत्ति की आप हैं तो थोड़ा नियंत्रण करना है, बाद बाकी परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहती हैं। थोड़ा दबाव था इनिशियल डेज में, संघर्ष।
पैंतीस के बाद अच्छी ग्रोथ, अच्छी सफलता के योग, भाग्य रेखा आगे भी निरंतरता के साथ है। क्या बात है, लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा, बहुत समझदार, गजब का मत्स्य का चिन्ह दो ब्रांचेस के साथ है। यहाँ भी ट्रायंगल्स पैंतीस वर्ष के बाद ज्यादा भाग उदय। बुध पे करी रेखा, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करती है, दोनों मंगल बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक, पराक्रमी व समर्पित है। गजब की बुद्ध रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं मानी जाएगी। धन त्रिभुज के साथ है, पैसा आएगा। कुछ यात्राओं के योग जीवन पर बने थे, यात्राएं होती, चंद्रमा प्रबल है, विदेशी धरती से धन लाभ तय है, विदेशों से तो आप धन अर्जन कर ही रही हैं। तो ये था इनके हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।